दोस्तों आज मैं पहुंचा हूँ दिमान मेकैनिकल वरकस गलदी नाबा मलेकल रोड गलदी में और आज मैं आपके लिए लिख रहा हूँ मेज कट्र दोस्तों अपने कट्र की वीडियो बहुत देखी होंगी मगर इस कट्र में और कट्रों में के मकाबल में क्या खास है वो अब को पूल जयान करें दूंगा सबसे पहले अब को बताना चाहता हो जो अब गट देखे रहे हैं इस चत्र का जो साइज वह 11 फीट का है इसके अंदर जो साइज है कि और इस कट्र से आप कौंगासी फचले कार सकते हैं जैसे सरसों हैं मका है हर हर है मतलब जो बड़ी फसले होती हैं उनको काटने के लिए कटर बना हुआ है और इसमें खास है दोस्तों इसकी जो सीट है वो इसकी जो मटाई है सीट की जो आपको सामने माबात करें वो आपको 12 गेज की सीट मिलने वाली है है एवी डोटी गेड़े हुआ है उसमें जो आपको उगर देख रहे हैं वो आपको 16 इंच का मिलता है जो काफी यदा मोटा है और ओके मकावले में जो इसकी टैन है और ओमें आपको नौइच की टैन मिलने वाली है जो पर 10 लगी हुई है वो ग्यारा इंच की है आनगे की बाद करें ट्रों की बिलेड कि बात करें इसके पती की तो वो बीड़ी आपको अच्छी और अपने के मिलने वाले है इसके जो आपको टॉली देख रहे हैं जो भ्यूझा जो आपके इसकी मह्ताई है वह आहाइं यह झुजन जो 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 जॉजे स्य चैन्य बने होती है जो यह गया क्रीं उटख़ है काफी चैन चाहत की चैन शोगती है है उयर्व मिलभी को मैं बहुत की हो यह उसका नर पेंट की प्याध प्रेंट au दोस्तों मैं आपको कुछ ऐसी बात इनोड करवाना चाहता हूँ जो औरो काटरों में नहीं है जैसे कि सबसे पहले मैं आप टैर यह देख सकते हैं इसमें आपको बड़े टैर में लेंगे नौ-सोला के कंपणि नए टैर देती है साथ में और ट्रॉली है जो ट्रॉली है दो के बेरिंगों की बात करें तो सभी क्वालिटी के बैरिंग लगाए गया अच्छे बड़ी लगाए गये हैं और पीछे से आपको दिखाना चाहता हूं दोस्तूं अप देख सकते हैं अगर आप कटर को और पिट करना चाहते हैं आपके पास जो भी हावेस्ट है आप असानी स यहां से फिट कर सकते हैं एक आदमी ही काटर को फिट कर सकता है और इसमें जितनी पुली है अच्छी और बड़ी अक्वालिटी की पुली डाली गई है बड़े इसमें बेरिंग आपको देखने को मिलेंगे और चैन को टैट करने के लिए गरारी सिस्टम दिया गया है यहां पिए कई कंपनियां बहुत अलकी चील गाते हैं मगना यहां पर गरारी सिस्टम दिया गया है तो चैन की लाइप है वह भी यादा बनी रहे और दोस्तों जो दिमान के लिकल्स हैं इंडिया में सबसे पहले जो थ्रेशर बनने का का इंडिया नाबे में करती आ रही है काफ सब्सक्राइब करें नापा की पहुत परानी कमपणी है दोस्तों जो डोसट्व आप प्राइब किसानों की इसलिक्टाइब के लिए थ्रेशयर बासकाड जाल बनाती आ रही है और उन्होंने कि सानों की डिमार्ड में रखते हुए इन्होंने कट्र बनाये है मका गत्र को क्रशंद इससे आप ऑफस्द निकाल सकते करक्ना जो बड़ीज होती है मक्क के कटाई करने हो चाहे बड़ी वासले चाहे सरसों की कटाई करनी हो तो आप इसका कटर से कर सकते हैं इसका कटर का उगर भी काफी बढ़िया दिया गया है उगर में जो सीट लगी हुई है वह भी काफी मोटी दी गई है किसी तरह आपको बैंड होने की दिक्कत नहीं आएगी इसमें गुर में और इसका बैलस है वह भी कंपनी ने अच्छार बड़े इसका बैलस निकाल कर इसको फिट किया गया है है और कंपनी दोस्तो को我們 अरक itक यह बना रही है उसको अच्छे से बढ़ी है तो क्टर भी आपको आर्फव्य में से यहां से जुड़ी है और जी और जी दो सुकते हैं तो आज जो कटर थ्यार था बार खड़ा था मैं उसकी वीडियो बना रहा हूँ तो किसान भाईयो अगर आप दिमान मकैल का वरक्त से जोड़ना चाहते हैं तो इनके कंटक्ट नमबर है जो आपको स्क्रीर पे मिल जाएंगे और वीडियो के नीचे मिल जाएंगे आप इन नमबर पर करका इस कटर को फ्रेशर बास्कट जाल को जो भी आप स्परपाट लेना चाहते हैं वो ले सकते हैं और जो भाई आपको कोई भी स्परपाट की जरूरत है उनको आप वीडियो शेर कीजिए और हमारे फेस्बुक, इस्टाग्राम, यूटूब पेज को यूटूब चैलर को सब्सक्राइब करें वीडियो को शेर कीजिए दन्यवाद